हाई नमस्कार दोस्तों आप सभी को हमारे यूटूब चैनल सेर्फिय फिंडिया में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों आज मैं आप सब के लिए लेकर आया हूँ बहुत ही महत्तोपूर चैप्टर जिसका नाम है मस्तिस्क जो आपके आने वाले इजामजी स्रेले लोको पाइलेट गुरूब डी डीमर्सी तता सभी पूलिस लिगामों के लिए बहुत ही महत्तोपूर हैं दोस्तों एक बात और अगर आप मेरे चालों को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो जो रेट कर सब्सक्राइब बटम दिया गया है उसे दबाकर मेरे चालों को लाता है तो मस्तिस्क का अध्यान दोस्तों नियूरोलोजिक लाता है ठीक है अगला प्रस्ण है दो नमबर मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग कौन होता है तो मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग होता है सेरी बरम जिसको प्रमस्तिस्क भी बोलते हैं मस्तिस्क का सबसे बड़ा भ मस्तिस्क का कौन सा भाग जो पेसी या शरीर को नियंत्रा करता है थे इंसर दोटाग किसे कहा जाता है अगला पांच नमर प्रश्ण है मस्तिस्क के पीछे वाला भाग क्या कहलाता है तो मस्तिस्क का पीछे वाला भाग दोस्तों कहलाता है मंडूला अबला गेंडा मस्तिस्क के पीछे वाला भाग मंडूला अबला गेंडा कहलाता है अगला छे नमर प्रश्ण है मेडूला अबल कमुण सब्सक्रांगा जो स्वाशन करता है तो अन्तरण करता है था। सब्सक्राइब मढूला अवलागेंडा मcenter का वह भाग है जो अगला आठ ना-र्परस्ण है मस्तिस्कप का कौन सब्सक्राप पीने से परभावीत होता है मस्तिस्क का एक भाग है जो सराब पीने से परभावीत होता है उसका नाम है सेरी बेलम ठीक है अगला प्रस्ण है नो नंबर मस्तिस्क के किस भाग में GP-3 ग्रन्थ nuevas passenger सरीबे लम में मस्तिस एक भाग है से टीड्रेक्ति पाईского दाउती है अगला मस्तिस्क का वजन कितना होता है तो मस्तिस्क का वजन udah तो होता है स्यनि दिए नमर्प्रश्ण है मस्तिस्क का कौन सभाग जो प्रतिवर्ति क्रियाओं का नियंत्रन करता है तो सब्सक्राइब करते हैं परतिवर्ति क्रियावों का नियंत्रह करता है अगला 12 नमर प्लश वोजन को उगलने या निगलने के लिए सवह वकता है अगला 13 नमर प्लश्न है मस्तिस्क अस्थियों के खोल मस्तिस्क के जो अस्थी होता है वो किस खोल में बंद रहता है जो बाहरी अगहातों से बचाता है तो उस खोल का नाम है क्रेनियम ठीक है इसी को दोस्तों मस्तिस्क का सुरक्षा कवच भी कहते हैं क्रेनियम को क्या बोलते हैं मस्तिस्क का सुरक्षा कवच अगला प्राश्ण 4 नमर है मस्तिस्क का सुरक्षा को वस किसे कहते हैं तो हो ज़िए इंसर करेनियम अगला पंदर नमर, एक बार और दोस्तो प्राश्ण मस्तिस्क के 4 और किसका आवरन पा जाता है तो इंसरो ज़िए गा मैनिन जेस के ठीक हैं अगला सुलनमा प्रश्ण है मस्तिस्क का अगला भाग क्या कहलाता है तो इंसरो जगा अग्र मस्तिस्क मस्तिस्क का जो आगे वाला भाग होता है उसे अग्र मस्तिस्क कहते है अगला सत्रनमा प्रश्ण है मस्तिस्क का वो भाग जो दर्द ठंधा तथा गर्म को पाचानने का रैक कारे करता है घंजा करता है घरमस मस्तिश का वह भाग है जो दर्द धंडोग को पहचांळे कारे करता है अगला थार्दर नम प्रश्ण है अन्त स्राविक ग्रंथियं से स्रावित होने वाले आर्मौन का निय सबसे पिछला भाग क्या होता है तो मस्तिस्क का सबसे पिछला भाग होता है पस्च मस्तिस्क मस्तिस्क का सबसे पिछला भाग पस्च मस्तिस्क होता है यहां पर दो तो एक नोट्स दिया हुआ है नोट्स में दिया हुआ है पस्च मस्तिस्क में सेरी बेलम यो मेडूला अवला गेंडा होता है अ पस्च मस्तिष्क में ही पायाता है सेरी बेलं और मेड़ अवला गेंडा जो सबसे पीछे है वह मेड़ल अवला गेंडा यहां पर देख आ प्रस्फन मस्तिष्क का सबसे पीछे वाला भाग क्या कहा लाता है option में रहाएगा अग्रमस्तिस्क प्रमस्तिस्क पस्च मस्तिस्क ठीक है तो इसका मारेंगे एंसर पस्च मस्तिस्क ठीक है अगर पस्च मस्तिस्क ना देकर सेरी बेलम देदे या मेड़ुला अवला गेंडा देदे तो मेड़ुला अवला गेंडा को पहले मारेंगे उसके बा आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों में सेर करें धन्यवाद